तो जब तक चार्जिंग पॉइंट नहीं बनेगा तो कैसे जाएगा? तो जहाँ जा रहा है वहाँ तो चार्जिंग पॉइंट हो चुका है, जहाँ नहीं है उसको भी हम लोग विस्तार करने का प्रयास कर रहे हैं। अभी सीएनजी वाला लाइट पाइपलाइन पूरा बिछ जाएगा तो इलेक्ट्रिक वाला भी हम लोग उसी तरह से पूरे बिहार में सब जगह लग जाएगा तो चलना शुरू हो जाएगा।
जी। क्या सीएनजी?
सीएनजी स्टेशन बढ़ाने के लिए बहुत पहले से हो चुका है। आप देख रहे हैं लखीसराय तरफ चल जाइए, आपको बांका तरफ चल जाइए, यहाँ मुजफ्फरपुर सभी जगह देख रहे हैं पाइप बिछ रहा है, मोटा मोटा पाइप देखते होंगे कि रोड पर रखा। तो ये सीएनजी जब पाइप पूरी तरह से पूरे बिहार में जब जाल की तरह बिछ जाएगा तो ऑलरेडी सीएनजी बस चलेगा सब जगह।
नमस्कार, मेरा नाम उत्कर्ष है, आप live cities देख रहे हैं। इसमें इस वक्त हमारे साथ बिहार सरकार की परिवहन विभाग के मंत्री हैं शीला मंडल। मैडम, सवाल ये है कि सीएनजी बस का परिचालन बिहार में तेज़ी से बढ़ रहा है, लेकिन इलेक्ट्रिक बसें जो हैं वो कम हो रही हैं, उनका Charging Staion नहीं है। क्या इस समस्याओं को दूर किया जाएगा?
देखिए, वो दूर हो रहा है और आप देखिए फुलबरा फुलवारी में चले जाइए, वहाँ पे चार्जिंग पॉइंट बना है। आने वाले दिनों में जहाँ भी शुरुआत हो जाएगा इलेक्ट्रिक बसें का, मुजफ्फरपुर हो, राजगीर हो, नालंदा हो, तो सभी जगह धीरे धीरे डेवलप होगा। जो जो डेवलप पॉइंट जो जाने लगेगा इलेक्ट्रिक बस, तो जब तक चार्जिंग पॉइंट नहीं बनेगा तो कैसे जाएगा? तो जहाँ जा रहा है वहाँ तो चार्जिंग पॉइंट हो चुका है, जहाँ नहीं है उसको भी हम लोग विस्तार करने का प्रयास कर रहे हैं। अभी सीएनजी वाला लाइट पाइपलाइन पूरा बिछ जाएगा तो इलेक्ट्रिक वाला भी हम लोग उसी तरह से पूरे बिहार में सब जगह लग जाएगा तो चलना शुरू हो जाएगा।
जी। क्या सीएनजी बस का जो परिचालन है राजधानी पटना में तो अच्छी तरीके से चल रहा है, क्या आने वाले समय पूरे बिहार में भी इसकी बस का परिचालन होगा? क्या सीएनजी स्टेशन बढ़ाए जाएंगे?
देखिए, सीएनजी स्टेशन बढ़ाने के लिए बहुत पहले से हो चुका है। आप देख रहे हैं लखीसराय तरफ चल जाइए, आपको बांका तरफ चल जाइए, यहाँ मुजफ्फरपुर सभी जगह देख रहे हैं पाइप बिछ रहा है, मोटा मोटा पाइप देखते होंगे कि रोड पर रखा। तो ये सीएनजी जब पाइप पूरी तरह से पूरे बिहार में जब जाल की तरह बिछ जाएगा तो ऑलरेडी सीएनजी बस चलेगा सब जगह।
आईएसबीटी से सवाल है, आईएसबीटी बस स्टैंड जो बना है उसके बाद बात ये हुई थी कि अंतर्राष्ट्रीय बस खुलेंगे, अंतर्राज्य अंतर्राज्यीय बस खुलेंगे, पटना से दिल्ली के लिए भी कुछ कुछ बस जो है उसका परिचालन हो रहा है। क्या आने वाले समय में बिहार सरकार क्या और भी ऐसी बस लाएगी जो बिहार से अलग राज्यों में जाएंगे?
देखिए, ऑलरेडी बिहार से अन्य राज्यों के, के साथ जो संपर्क बढ़ाने का बात है तो वो हमारा बस कई राज्यों में चल रहा है, चाहे उत्तर प्रदेश हो, बंगाल हो, नेपाल हो, दिल्ली हो, सभी जगह चल रहा है। और जगह आने वाले दिनों में हम लोग इसको बढ़ाएंगे।
एक आखिरी सवाल है कि नीतीश कुमार का समाधान यात्रा आज खत्म हो रहा है, लेकिन सवाल ये है, बीजेपी कह रही है कि घूम फिर लिए हैं, तमाम जगहों पर घूम लिए, लेकिन ये इनका आखिरी यात्रा है, इसके अलावा कोई यात्रा कर नहीं पाएंगे, अब सत्ता परिवर्तन हो जाएगा।
देखिए, ये जो बोलता है उसी से, जो क्वेश्चन करता है उसी से आंसर लीजिए आप लोग।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। ये थे हमारे साथ बिहार सरकार की परिवहन विभाग के मंत्री शीला मंडल। साफ कहा है कि जिस तरीके से सीएनजी बसों का परिचालन जो है वो बिहार में बढ़ने वाला आने वाले समय में, चाहे वो अंतर्राज्यीय बस हो या अंतर्राष्ट्रीय बस हो, नेपाल की बात की जा रही है, बंगाल की बात हो रही है, दिल्ली, तमाम जगहों पर जो बस का परिचालन है वो बढ़ने वाला है। इतना ही नहीं, सीएनजी बस और इलेक्ट्रिक बस के चार्जिंग स्टेशंस को लेकर भी बातें साफ हो गई कि कई स्टेशन जो हैं वो बनाए जाएंगे, चाहे वो सीएनजी को लेकर हो, चाहे वो इलेक्ट्रिक बसों को लेकर हो।
और बिहार में जिस तरीके से पेट्रोल डीजल जो बस चलते थे, जो इंजन थे उनके, वो ख़त्म हो गए हैं। अब पेट्रोल और सीएनजी बसें चलाई जा रही हैं। और साथ ही साथ उनका यह भी कहना है कि आने वाले समय में आईएसबीटी से बिहार से कई राज्यों में जो बस हैं वो चलेंगे, चाहे वो बिहार से दिल्ली की बात हो, बिहार से कलकत्ता या अंतर्राष्ट्रीय यानी हम बिहार से नेपाल की बात करें, नेपाल तक बस चलेंगे। तो तमाम मुद्दों को लेकर बिहार सरकार की मंत्री शीला मंडल ने कह दिया है कि आने वाले समय में नए बसों का परिचालन भी होगा और साथ ही साथ अंतर्राष्ट्रीय और अंतर्राज्यीय बस भी खुलेंगे। फिलहाल खबर में सिर्फ इतना ही। आप हमारे साथ बने रहें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद।